नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हम एक मोटर को photoelectric sensor के द्वारा चालू और बंद करेंगे। यहाँ पर हमारे पास एक मोटर है, इसी मोटर को हमें कंट्रोल करना है एक sensor से। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे पावर wiring कर देते हैं। तो पावर wiring करने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए एक एमसीबी। ये जो हमारा एमसीबी है वो थ्री पोल वाली है। उसके बाद में यहाँ पर हम एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करेंगे। इसी कॉन्टेक्टर के द्वारा हम मोटर को चालू और बंद करेंगे। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा मोटर है उस मोटर के प्रोटेक्शन के लिए, यानी कि यदि हमारा मोटर ज़्यादा करंट लेता है तो उस कंडीशन में मोटर हमारा बंद हो जाना चाहिए। उसके लिए यहाँ पे हम एक ओवरलोड relay का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है वो थ्री phase motor है, इसीलिए यहाँ पे हमें थ्री फेस पावर सप्लाई लेना पड़ेगा। यहाँ पर हमारे पास आर वाई बी तीन फेस है। अभी हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा आर फेस है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको एमसीबी के साथ कनेक्शन कर देंगे। इसी प्रकार से दूसरे फेस को भी हम कनेक्शन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम क्या करेंगे, एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। यहाँ पर मैंने आर फेस का कनेक्शन कर दिया, इसी प्रकार से वाई फेस का भी कनेक्शन कर देंगे और बी फेस का भी कनेक्शन कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ओवरलोड relay है इस ओवरलोड relay के आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा मोटर है उसको पावर सप्लाई दे देंगे। इसी प्रकार से दोस्तों हम वाई फेस और बी फेस का भी कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने वाई फेस को कनेक्ट कर दिया और बी फेस को भी कनेक्शन कर दिया हूँ। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा पावर wiring था वो कंप्लीट हो गया। अब हमें कंट्रोल wiring करना है। तो यहाँ पे कंट्रोलिंग करने के लिए हम एक sensor का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम sensor के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये हमारा जो sensor है वो है photoelectric sensor. ये जो sensor होती है वो 24 वोल्ट DC पावर सप्लाई पे काम करती है और ये जो हमारा sensor है वो pnp टाइप का है। दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो हमारा sensor है इसमें तीन वायर है। इन तीनों वायर का कुछ ना कुछ मतलब होता है। क्या मतलब है दोस्तों, एक बार समझ लीजिए। ये जो हमारा ब्राउन वायर है, ब्राउन वायर होता है हमारा फेज सप्लाई के लिए, यानी कि जो हमारा DC पावर सप्लाई है उसका जो पॉजिटिव सप्लाई होगा उसको हम इस ब्राउन वायर के साथ कनेक्शन करते हैं। अब ये जो हमारा ब्लू वायर है, ब्लू वायर होता है नेगेटिव पावर सप्लाई के लिए, यानी कि हमारा जो DC सप्लाई है उसका जो नेगेटिव टर्मिनल है उसके साथ में हम इस वायर को कनेक्ट करते हैं, यानी कि नेगेटिव पावर सप्लाई देते हैं इस वायर को। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा sensor है इसमें यदि हम ब्राउन वायर में फेज सप्लाई और ब्लू वायर में न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं तो हमारा जो sensor है वो वर्क करने लगेगा। दोस्तों, जब हमारा sensor वर्क करेगा उस समय यदि कोई व्यक्ति या फिर कोई ऑब्जेक्ट इस sensor के सामने आता है तो ये जो हमारा ब्लैक वायर है इसमें से आउटपुट कमांड जनरेट होने लगता है। तो ये जो हमारा ब्लैक वायर है वो आउटपुट पावर सप्लाई के लिए है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, ये जो ब्लैक वायर है इसमें फेज सप्लाई मिलेगा या फिर न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा वो डिपेंड करता है हमारे sensor के टाइप पे। यानी कि यदि हमारा sensor पीएनपी टाइप का है तो हमें यहाँ पे फेज सप्लाई मिलेगा, और यदि sensor हमारा npn टाइप का है तो यहाँ पे हमें न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों sensor के बारे में मैंने ऑलरेडी एक video बनाया था जिसमें मैंने पूरा जानकारी दिया हूँ sensor के बारे में कि sensor क्या होती है, कैसे काम करता है, कितने टाइप के होते हैं, wiring किस प्रकार से करेंगे। उसके बाद में मैंने ये भी बताया था कि sensor का टेस्टिंग किस प्रकार से करेंगे। तो दोस्तों यदि आपने उस video को अभी तक नहीं देखे तो प्लीज़ देख लीजिएगा। उस video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हमें कंट्रोलिंग करना है। तो कंट्रोलिंग करने के लिए सबसे पहले तो हम एक एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। ये जो हमारा एमसीबी है वो टू पोल का है। इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा कंट्रोल सप्लाई होगा उसको कनेक्ट करेंगे, यानी कि फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को हम ला के इस एमसीबी के इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों देखिए, अब जो हमारा sensor था वो DC पे काम करता है और यहाँ पे हमने कनेक्शन किए हैं जो 230 वोल्ट है, इसीलिए यहाँ पे हम एक सर्किट बनाएंगे जिसके द्वारा हम एसी पावर सप्लाई को DC में कन्वर्ट कर सकें। तो दोस्तों देखिए, यदि आपको एसी पावर सप्लाई को DC में कन्वर्ट करना है तो आपको एक ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो ट्रांसफार्मर है वो 230 वोल्ट को 24 वोल्ट एसी में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद में यहाँ पे हम चार डायोड का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों ये जो हमारा डायोड है, ये डायोड क्या करेगा, एसी पावर सप्लाई को DC में कन्वर्ट करेगा। यहाँ पे जो हम डायोड इस्तेमाल करेंगे वो है I N four double zero seven. उसके बाद दोस्तों देखिए, जो हमारा डायोड होता है वो जो आउटपुट में DC पावर सप्लाई देता है वो पल्सेटिंग टाइप का होता है। उस पल्सेटिंग DC को प्योर DC में कन्वर्ट करने के लिए एक कैपेसिटर का भी इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों ये जो कैपेसिटर है वो 470 माइक्रोफैराड का है, यानी कि 470 माइक्रोफैराड का है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसका कंट्रोल wiring करना सीख लेते हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ट्रांसफार्मर ला लेना है। अब इस ट्रांसफार्मर में हमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। तो फेज सप्लाई हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस ट्रांसफार्मर के जो फेज सप्लाई है उसमें कनेक्ट कर देंगे। अब जो हमारा न्यूट्रल सप्लाई है उसको क्या करेंगे, इस एमसीबी से ले जाके हमारा जो ट्रांसफार्मर था उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब दोस्तों देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे हमें 230 वोल्ट को 24 वोल्ट में कन्वर्ट करने वाला ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करेंगे तो हमें जो आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा वो 24 वोल्ट एसी पावर सप्लाई होगा। अब एसी पावर सप्लाई को DC में कन्वर्ट करने के लिए हम डायोड का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे हम डायोड को कुछ इस प्रकार से कनेक्ट करेंगे जिससे कि वो एक ब्रिज rectifier बन जाए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो डायोड था इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो टीवी है इस टीवी से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और उसको ले जाके हमारा जो डायोड था उसके बीच में यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। अब इसी प्रकार से न्यूट्रल सप्लाई का भी कनेक्शन करेंगे। न्यूट्रल के लिए क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो डायोड था नीचे वाली उनके इस बीच वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों ये जो हमारा डायोड DC पावर सप्लाई देगा उसका इस्तेमाल हम एक sensor को कनेक्ट करने के लिए कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे sensor ले लिए। दोस्तों ये जो हमारा sensor है इसको फेज सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा डायोड है ये दोनों, इन दोनों डायोड के आउटगोइंग टर्मिनल को आपस में शॉर्ट कर देंगे और उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा sensor का ब्राउन वायर है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे, जिससे क्या होगा, sensor को फेज सप्लाई मिल जाएगा। अब हमें क्या करना है कि इस sensor के द्वारा एक कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करना है। दोस्तों ये जो हमारा sensor है वो आउटपुट में 24 वोल्ट DC पावर सप्लाई देगा, इसीलिए हमें यहाँ पे एक relay या फिर कॉन्टेक्टर इस्तेमाल करना पड़ेगा जो कि 24 वोल्ट DC पावर सप्लाई पे काम करे। तो यहाँ पे हम एक ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर ले लेते हैं और इसी कॉन्टेक्टर को हम पावर सप्लाई देंगे इस sensor के द्वारा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा sensor है इसका जो ब्लैक वायर है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे, यानी कि यहाँ पे कनेक्शन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है कि ये जो हमारा डायोड है इसमें से न्यूट्रल सप्लाई भी लेके आना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये हमारा जो डायोड है इन दोनों डायोड को आपस में शॉर्ट कर देंगे और शॉर्ट करने के बाद इसके बीच में से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसके ए टू टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों ये जो हमारा ए वन और ए टू टर्मिनल है वो हमारे ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर के कोयल के टर्मिनल हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर था इसको चालू करने के लिए हमने कनेक्शन कर दिए। दोस्तों यहाँ पे यदि आप सर्किट नहीं बनाना चाहते कि हम एसी को डीसी में कन्वर्ट करें तो आप डायरेक्टली एसएमपीएस का इस्तेमाल कर सकते हैं। एसएमपीएस भी एक DC output power supply generate करने वाला इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होता है। वो क्या करता है, एसी पावर सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। तो दोस्तों यदि आप यहाँ पे ट्रांसफार्मर, डायोड और कैपेसिटर का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, तो आप सीधे ही एक एसएमपीएस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हमारा डायोड आउटपुट पावर सप्लाई दे रहा है वो पल्सेटिंग टाइप का होता है। इस पल्सेटिंग डीसी को प्योर डीसी में कन्वर्ट करने के लिए एक कैपेसिटर का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो हमारा कैपेसिटर है इसको हम क्या करते हैं, ये जो हमारा आउटपुट फेज सप्लाई है डायोड के द्वारा, वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इसको ले जाके कैपेसिटर के एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा कैपेसिटर का दूसरा टर्मिनल है उसको हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई के द्वारा कनेक्शन करना होता है, तो हमने यहाँ से कनेक्शन कर दिए हैं। दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप कैपेसिटर का कनेक्शन करेंगे तो उस कैपेसिटर का पोलैरिटी आप हमेशा चेक कर लीजिएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो हमारा कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर में यहाँ पे आप देख सकते हो माइनस लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो टर्मिनल है इसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है और दूसरे वाले टर्मिनल पे फेज सप्लाई। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा sensor है, इस sensor को ऑपरेट करने के लिए एक न्यूट्रल सप्लाई भी देना पड़ता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके ले जाएंगे और इस sensor को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। दोस्तों जैसा कि हमने पावर सर्किट diagram में एक ओवरलोड relay का इस्तेमाल किए थे Motor के प्रोटेक्शन के लिए, उसी ओवरलोड relay का जो एनसी कॉन्टैक्ट होगा उसका इस्तेमाल हम कंट्रोल सर्किट में करते हैं। अब ये जो हमारा ओवरलोड relay है, इस ओवरलोड relay का जो 95 नंबर और 96 नंबर का टर्मिनल होता है उसका इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा एमसीबी है इसके फेस वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको क्या करते हैं, जो हमारा ओवरलोड relay है उसके 95 नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद ये जो हमारा ओवरलोड relay है उसके 96 नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसके एनओ वाले टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है इसका एनओ का इस्तेमाल किया हूँ। दोस्तों यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि हम यहाँ पे जो सर्किट diagram बना रहे हैं उसमें यदि हमारे sensor के सामने कोई व्यक्ति आता है या फिर कोई ऑब्जेक्ट आता है तो उसी टाइम हमारा जो Motor है वो चालू होगा। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा Motor का पावर सर्किट था उसको कंट्रोल करने के लिए हमने एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल किए थे। अब इसी कॉन्टेक्टर का जो ए वन टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे हमें पावर सप्लाई इस एनओ कॉन्टैक्ट के द्वारा देना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर कनेक्ट करके लाएंगे और इस ए वन टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब इस कॉन्टेक्टर का जो ए टू टर्मिनल होता है उसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई देना होता है। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए यहाँ से कनेक्शन करके ले जाएंगे और उसको क्या करेंगे, जो हमारा कॉन्टेक्टर उसके ए टू टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा कंट्रोल wiring था वो भी कंप्लीट हो गया। अब एक बार आप समझ लीजिए दोस्तों कि ये जो हमारा sensor है वो कैसे वर्क करेगा। दोस्तों यदि इस sensor के सामने कोई व्यक्ति आता है तो तुरंत ही क्या करेगा, ये जो sensor है वो आउटपुट पावर सप्लाई देगा। जैसे ही इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई जाती है तो इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा। एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस कॉन्टेक्टर में चली जाएगी और ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी, जिससे क्या होगा, हमारा Motor स्टार्ट हो जाएगी। अब यदि इस sensor के सामने से कोई आदमी या फिर जो ऑब्जेक्ट था वो हट जाता है तो हमारा जो Motor है वो दोबारा बंद हो जाएगी। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आप यहाँ पे ऐसा सर्किट diagram बनाना चाहते हैं जिससे हमारा जो Motor है वो हमेशा वर्क करे, लेकिन जैसे ही कोई व्यक्ति या फिर जो ऑब्जेक्ट है वो sensor के सामने जाता है तो वो sensor वर्क करना बंद हो जाए, तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना होता है कि ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। बाकी कनेक्शन सब सेम टू सेम रहेगा। I hope कि दोस्तों आपको ये video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आया तो प्लीज़ इस video पे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।